आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Hello friends, our question is A sphere is melted to form a cylinder whose height is 4 1 by 2 times its radius What is the ratio of the radius of a sphere to cylinder? 4 option दिये हैं बताना है चारों में से कौन सा सही है तो बच्चो देखिए एक तो मुझे क्या given है एक तो sphere है तो sphere को इन्होंने क्या करा melt करके इन्होंने बना लिया इसको cylinder तो दोनों का volume बराबर होगा sphere का volume किस के बराबर होगा cylinder के volume के बराबर होगा तो बच्चो रफली बना दिया है मैंने ऐसे ही ताकि आप समझ पाओ तो यह cylinder के volume के बराबर होगा V' मान लेते हैं इसे तो बच्चो देखिए यहां से जो cylinder का कह रहा है cylinder की height मैं h मान लेती हूँ और radius को मान लेती हूँ मैं r तो यहां पर देखिए वो कह रहा है height is equal to 4 1 by 2 times of its radius तो h is equal to 2 4s are 8 और 1 9 by 2 और यह r h के अपॉन में आ जाएगा तो h और r का जो ratio आ गया कितना गया 9 ratio 2 तो यहां पर देखिए ratio में किसी भी same number से multiply कर सकते हैं तो मैं यहां पर x x से multiply कर लेती हूँ और जो sphere की radius है sphere की radius को मैं मान लेती हूँ r dash तो sphere का volume और slender का volume equal होगा तो sphere का volume होता है 4 by 3 pi into में radius की whole cube और slender का volume होता है pi into में radius का whole square into में height तो अब देखिए जो जो values है पुट कर दो 4 by 3 pi radius कितनी है इसकी sphere की r dash तो r dash की cube is equal to pi radius का square मतलब 2x का square तो यह कितना आजाएगा 4x का square into में height कितनी है 9x अब इसे solve कर दो तो देखिए यहां से pi से pi cancel हो जाएगा 4 से 4 cancel हो जाएगा तो यह कितना आगया बच्चों यहां से r dash upon यह वाला x दोनों तरफ क्या करो cube root ले दो अब तो यह आजाएगा r dash upon में x is equal to 3 by 1 तो x की value कितनी आगया 1 तो यहां से मैं height निकाल सकती हूँ cylinder की तो यह तो 9x है x की value 1 है तो height आगया 9 और यहां से मैं radius निकाल सकती हूँ cylinder की 2x है तो 2 into में 1 तो यह आगया 2 और r dash that is the sphere की radius तो यह आगया 3 तो क्या पूछ रहा है वो sphere की radius का cylinder की radius ते मतलब वो पूछ रहा है r dash upon r तो r dash है 3 और r है 2 तो कितना answer आगया 3 ratio 2 तो d options है thank you